हेलो बच्चों, welcome to my channel tanuja_biostudies। और कैसे हो आप सब लोग? और स्टडी ज़ोर शोर से चल रही है ना, चलनी भी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि लास्ट टाइम पे स्टडी करेंगे, आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन रखनी पड़ेगी, तभी आपकी स्टडी में कंटिन्यूटी और आपको कॉन्फिडेंस बना रहेगा, ठीक है। चलिए हम आगे बात करते हैं क्लास 11 के ही थर्ड चैप्टर को हम बात कर रहे थे, जिसमें हमने प्रीवियस क्लास में टेरिडोफाइट्स को क्लियर कर लिया था। Now in this class we are going to talk about the gymnosperm. Okay, gymnosperm की बात करते हैं ना। देखो वन बाय वन वन सारी की सारी जितनी भी कैटेगरीज हम पढ़ रहे हैं धीरे धीरे वो डेवलप होती जा रही है। तो शुरू में हमने बात पढ़ा था थैलोफाइटा, टोटली एक्वेटिक, फिर थोड़ा सा लैंड पे आए तो हमने ब्रायोफाइट्स पढ़ा, यानी कि थोड़े एम्फीबियन, उसके बाद फिर हमने टेरिडोफाइट्स पढ़ा। अब हम पढ़ रहे हैं gymnosperm, थोड़ा और advance category. True root stem leaf जो है वो टेरिडोफाइट्स में ही बन चुकी है। ओके, तो बात करते हैं gymnosperm, जो क्या बोलते हैं नेकेड सीड, इससे जाने जाते हैं ये। इनके जो सीड्स तो बनते हैं, इससे पहले सीड का डेवलपमेंट नहीं हो रहा था, but now the seed is forming but they are naked, they are not covered. जबकि आज की डेट में हम जितनी भी चीज़ें देखते हैं सीड जो है वो कवर्ड रहते हैं, फ्रूट के अंदर रहते हैं, but here it is not like that. They are plants in which the ovules are not enclosed by any ovary wall and remain expose both before and after fertilization. The seeds that develop post fertilization are not covered, that is are naked, है ना। सीड बनने के बाद वो कवर्ड नहीं होते हैं। Gymnosperm include medium size trees और टॉल ट्रीज एंड श्रब्स, ठीक है, मीडियम, टॉल, मीडियम और श्रब्स इंक्लूड करते हैं। One of the gymnosperm the giant redwood tree sequoia, याद रखना इस पे क्वेश्चन बनता है। The giant redwood tree sequoia, है ना, is one of the tallest tree species. ये क्या है, सबसे टॉलेस्ट ट्री स्पीशीज है। The roots are generally tap root, इसकी रूट्स कैसी होती है, जनरली टैप रूट होती है, है ना। मालूम है ना टैप रूट कैसी, कि एक से एक तो मेन रूट होगी और फिर उससे फर्दर रूट्स सेकेंडरी, टर्शरी, है ना, ये सब रूट्स अराइज होंगी। This is tap root. Roots in some genera have fungal association in form of mycorrhiza. अब याद रखना माइकोराइजा जो है, मतलब एक्चुअली gymnosperms जो है, इसमें दो कैटेगरी आती है, एक आती है पाइनस और एक आती है साइकस, ठीक है, ओके, साइकस। तो साइक पाइनस का जो एसोसिएशन होता है, एसोसिएशन मतलब म्यूचुअल एसोसिएशन से रह रहे हैं, आपस में एक दूसरे को बेनिफिट कर रहे हैं, तो इसका जो म्यूचुअल, म्यूचुअल एसोसिएशन होता है एल्गी के साथ, उसको हम बोलते हैं माइकोराइजा, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है फंगल, सॉरी फंगल, सॉरी एल्गी नहीं, सॉरी फंगल। सो फंगी के साथ जो एसोसिएशन है that is mycorrhiza. ऐसे ही साइकस जो है, it is a small specialised root called coralloid root are associated with nitro fix, nitrogen fixing cyanobacteria. ये तो क्या कर रहा है, फंगाई के साथ कर रहा है, और ये क्या बना रहा है, it making the coralloid root और किसके साथ एसोसिएशन कर रहा है? It is making association with nitrogen fixing cyanobacteria, है ना। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे बन चुका है, इस पे क्वेश्चन आता है। ओके, थोड़ा सा याद करने की टेक्निक बता देती हूँ। साइकस यानी कि सी से शुरू हो रहा है और कोरोलॉइड भी सी से शुरू हो रहा है, यानी साइकस से कोरोलॉइड रूट आएगा, फिर उसके बाद यही भी सी से शुरू हो रहा है साइनोबैक्टीरिया। तो ये एक ध्यान रखना, दूसरा ध्यान मत रखना, वो ऑटोमेटिकली याद रहेगा कि पाइनस फिर माइकोराइजा बचा तो फिर माइकोराइजा ही आएगा, ठीक है। Cycas coralloid root, Pinus mycorrhiza. आगे बात करते हैं। Now the stems are unbranch, Cycas में अनब्रांच होती है और पाइनस में ब्रांच होती है, ये भी ध्यान रखना, बहुत क्वेश्चन बन जाते हैं। तो पाइनस की बात करते हैं और साइकस की। साइकस में कैसी रहती है? इट इज़ ब्रांच, ठीक है, सॉरी अनब्रांच। ओके, साइकस में रहेगी अनब्रांच्ड और इसमें रहेगी branch. Again question, again question, चाहो तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ये क्वेश्चन बन गया, ये क्वेश्चन बन गया। पाइनस, सेड्रस, सेड्रस ये भी याद रखना। ओके, ठीक है। Now the leaves may be simple और compound. Now do you know, देखो ये सिंपल लीफ होती है, जैसे सिंपल लीफ है ना। अब कंपाउंड लीफ कैसे होगी? मान लो ये है और ये ही पूरा लेमिना जो है यही ब्रेक होके छोटे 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 लीफलेट बना लेगा, like this. Now this is called the compound leaf, ठीक है। Now in Cycas the pinnate leaves persist for a few years. The leaves in gymnosperm are well adapted to withstand extreme of temperature. इसको बाद में बात करते हैं। अब साइकस में कैसी होती है? पिन्नेट लीव्स होती है। Again one more difference, Cycas and Pinus, right. तो साइकस में कैसी होती है? पिन्नेट लीव्स होती है, ओके, और यहाँ पे रहती है फोलिएज, ब्रॉड, ठीक है। Now the leaves in gymnosperm are well adapted to withstand extreme of temperature, humidity, wind, ये सबको वेल अडेप्टेड रहती है, इन सबको बियर कर सकती है। इन कॉनिफर्स, है ना, conifers, okay, needle like leaves reduce the surface area, मतलब इसमें uh, कैसी मिलेगी, आई एम सो सॉरी ये रॉन्ग हो गया, uh, यहाँ पे मिल जाएगी फॉलिएज और यहाँ पे मिलेगी स्केली यानी कि नीडल लाइक, ठीक है, यहाँ पे नीडल लाइक, ये कॉनिफर्स है, कॉनिफर्स इनको ही बोल रहे हैं, ठीक है। Now their thick cuticle and sunken stomata also help to reduce the water. ये सब क्या कर रहे हैं, इन सब में ही एक्चुअली क्या मिलता है, थिक क्यूटिकल मिल रहा है, संकन स्टोमेटा। Now sunken stomata क्या होते हैं, देखिए ये एक लेयर है, अपर लेयर, जहाँ पे ये स्टोमेटाज प्रेजेंट होते हैं, but in case of sunken stomata it is present like this, ठीक है। ये लेयर है, ऐसे कुछ है और स्टोमेटा यहाँ अंदर प्रेजेंट है, तो मतलब डायरेक्ट सन की लाइट इस पर फॉलो नहीं हो पा रही है, इससे वजह से ही वाटर का लॉस प्रिवेंट कर रहा है। So they help to reduce the water loss. So are you clear with this one? ठीक है, आगे बात करते हैं। Now gymnosperms जो होते हैं वो कैसे होते हैं? हेटेरोस्पोरस होते हैं, यानी मेल एंड फीमेल गैमेट अलग अलग होंगे। They produce haploid microspore and haploid the megaspore, है ना, अलग अलग मेल एंड फीमेल अलग अलग बना रहे हैं। मेल को बोलते हैं माइक्रोस्पोर और फीमेल को बोलते हैं megaspores. The two kind of spores are produce within sporangia. किसके अंदर बनते हैं? एक स्पोरेंजिया के अंदर, that are borne on the sporophylls which are arranged spirally along an axis to form lax or compact strobili और कोन, है ना। देखिए मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताया था, ये लीफ जो है, ये लीफ जो है, ये इस लीफ को ही हमने क्या बोल दिया? स्पोरोफिल। क्यों बोल दिया स्पोरोफिल? क्योंकि इस पे बहुत सारे क्या प्रेजेंट है? स्पोरेंजिया प्रेजेंट है, और इन स्पोरेंजिया के अंदर male and female spores present है, बहुत सारे male and female spores present है। अब अगर ये कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बना रहा है, मतलब कि पूरा इस तरह का स्ट्रक्चर जिसके अंदर फिर फर्दर यहाँ पे अलग-अलग बहुत सारे स्पोरेंजिया है, then this compact structure is called the cone और स्ट्रोबिलाई। ठीक है, ओके, तो वो यहाँ पे बता रहा है they make the compact strobili और कोन। द स्ट्रोबिलाई बियरिंग, और इसको लैक्स भी बोलते हैं, ये भी याद रखना, क्वेश्चन बन सकता है ना, इसको लैक्स भी बोलते हैं। Now the strobili, जो ये स्ट्रोबिलाई है, they bear the microsporophyll and microsporangia are called microsporangia और मेल स्ट्रोबिलाई। अब ये जो स्ट्रोबिलाई है, अगर ये मेल हुआ है ना, मतलब क्या होगा उसके अंदर, क्या होगा, माइक्रोस्पोरेंजिया होगा। ये जो मतलब स्पोरेंजिएट है ये कैसे होंगे, माइक्रोस्पोरेंजिया होगा, राइट, सिर्फ मेल गैमीट बना रहे होंगे, या फिर इसको माइक्रोस्पोरोफिल भी बोलते हैं, माइक्रोस्पोरोफिल। देखो ये सब मैं प्रीवियस क्लास में बता चुकी हूँ। मतलब लीफ दो तरह की होगी। जब लीफ पे स्पोरेंजिया होते हैं, मतलब कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं, तो हम उसको बोलते हैं स्पोरोफिल। अभी दो तरह की हो सकती है, एक हो सकती है माइक्रोस्पोरोफिल, एक हो सकती है मैक्रोस्पोरोफिल। माइक्रोस्पोरोफिल ऐसी लीफ जिसके अंदर माइक्रोस्पोरेंजिया, यानी कि ऐसा स्पोरेंजिया जिसमें मेल गैमीट बन रहे हैं। दूसरा है मैक्रोस्पोरें-, मैक्रोस्पोरोफिल या मेगास्पोरोफिल, जिसमें मेगास्पोरेंजिया यानी कि उसमें बन रहे फीमेल गैमीट। तो जिसमें माइक्रोस्पोरेंजिया उसको मेल स्ट्रोबिलाई बोलेंगे, जिसमें मैक्रोस्पोरेंजिया है जिसको उसको फीमेल स्ट्रोबिलाई बोलेंगे। तो वही यहाँ पे ये बता रहे हैं, ठीक है। The microscope develop into a, sorry, microspore develop into a male gametophytic generation. अब ये जो इसके अंदर बहुत सारे स्पोर्स हैं, उसमें से जो माइक्रोस्पोर की बात कर रहे हैं यानी फीमेल की बात कर रहे हैं, वो स्पोर निकलेगा बाहर और क्या करेगा, एक गैमेटोफिटिक प्लांट जनरेट करेगा, which is highly reduce and confined to only a limited number of cell.
This reduce gametophyte is called the pollen grain. और इस ये जो गैमेटोफाइट बनाएगा ये स्पोर, वो क्या बनाएगा, उसको हम क्या बोलेंगे, pollen grain. The development of pollen grain take place within the microsporangia. ये सब कहाँ प्रेजेंट है, इस स्पोरेंजिया के अंदर ही प्रेजेंट है। द कोन्स बियरिंग, द कोन्स है ना, इसकी बात कर रहे हैं, द कोन्स बियरिंग मेगास्पोरोफिल, जिसके पास क्या है, मेगास्पोरोफिल विद ओव्यूल्स और megasporangia are called the megasporangiate और फीमेल स्ट्रोबिलाई। मैंने अभी अभी बताया भी था कि यहाँ फीमेल होगा तो उसको फीमेल स्ट्रोबिलाई बोलेंगे। द मेल और फीमेल कोन और strobile may be borne on same tree. अब ये देखो, हो सकता है दोनों स्ट्रोबिलाई एक ही ट्री पे हो, हो सकता है अलग। अगर ये सेम ट्री पे है, कौन, मेल एंड फीमेल बिलाई, अगर ये सेम ट्री पे है तो कहाँ पे मिलेगा, पाइनस पे मिलेगा। और अगर ये डिफरेंट पे है तो ये किस पे मिलेगा, साइकस में। प्लीज़ ध्यान रखना, क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन बन जाता है। ये जितने भी स्ट्रोबिलाई दिए हैं ये सब भी ध्यान रखना, ये सब क्वेश्चन बनते हैं। However, in Cycas, male cone and megasporophyll are borne on different tree. अब ये डिफरेंट डिफरेंट पे तो वो किस में मिलता है, साइकस में मिलता है, पाइनस में सेम पे मिलते हैं। The megaspore mother cell is differentiated from one of the cell of the nucellus. देखो अब देखो ये जो अंदर स्ट्रक्चर बन रही है ना, फीमेल की स्ट्रक्चर जो है उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, न्यूसेलस प्रेजेंट होता है। इस न्यूसेलस में से एक सेल, ठीक है, एक सिंगल सेल जिसको हमने क्या बोल दिया, मेगास्पोर मदर सेल। ये मेगास्पोर मदर सेल क्या करती है, ये करती है मियोसिस। तो देखिए वहाँ पे वही बता रखा है कि the nucellus is protected by envelope and composite structure is called ovule. The ovule are borne on the megasporophyll which may be clusters to form the female cone. Okay, समझ आया कि मेगास्पोर मदर सेल जो है it is differentiate from one of the cell of the nucellus, उससे एक से बन रही है। The nucellus is protected by envelope, nucellus के बाहर तरफ चारों तरफ एनवलप है। And the composite structure is called the ovule, और उसके अंदर जो कॉम्पोजिट स्ट्रक्चर है जिसको हम ओव्यूल बोलते हैं। The ovule are borne on the megasporophyll which may be cluster to form the female cone. The megaspore mother cell divide meiotically to form the four megaspore. अब मियोसिस किया तो क्या बनाया, चार मेगास्पोर बनाए, ठीक है। Now one of the megaspore enclose within the megasporangium, यानी कि ओव्यूल है ना, इसमें से सिर्फ एक ही जो है वो किसके अंदर है, ओव्यूल के अंदर डेवलप हो रहा है। मैंने बताया ना ओव्यूल के स्ट्रक्चर है जिसके अंदर ये गेमेटोफाइट है, न्यूसेलस है। एक्चुअली ये कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर आप समझ लो, यहाँ पे न्यूसेलस है और इसके अंदर न्यूसेलस से एक सेल डिफ्रेंशिएट होके आ रही है, that is megaspore mother cell बोल रहे हैं, न्यूसेलस से एक सेल।
वो मेगास्पोर मदर सेल मियोसिस कर रही है, चार मेगास्पोर बना रही है, जिसमें से एक मेगास्पोर किसी के अंदर प्रेजेंट है, ओव्यूल के अंदर। Now one of the megaspore develop in enclose within the megasporangium develop into a multicellular female gametophyte. और यही किसमें कन्वर्ट हो रहा है, this one converted into female gametophyte that bears two और मोर आर्किगोनिया और फीमेल सेक्स ऑर्गन, जिसके पास फीमेल सेक्स ऑर्गन भी प्रेजेंट है। The multicellular female gametophyte also retained within the megasporangium. वो बोल रहा है कि ये फीमेल गैमेटोफाइट जो ये बना ना, ये इस ओव्यूल के अंदर ही है। ओव्यूल को ही हम क्या बोलते हैं, मेगास्पोरेंजियम। याद रखना, ओव्यूल को ही हम क्या बोलते हैं, मेगास्पोरेंजियम। तो इसी के अंदर ये फीमेल गैमेटोफाइट प्रेजेंट है। Now, unlike bryophytes and pteridophytes, in gymnosperm, the male and female gametophyte do not have an independent free existence. इनके पास अपनी कोई free existence नहीं होती है। They remain within the sporangia retained on the sporophyte. ये totally sporophyte पे depend करते हैं। The pollen grain is released from the microsporangia. They are carried in air current and come in contact with the opening of ovule borne on the megasporophyll, है ना। तो विंड के थ्रू ये ट्रैवल करके जा रहे हैं, जितने भी पोलन ग्रेन ये मेल गैमीट है और फीमेल तक रीच कर रहे हैं, ठीक है। तो कहाँ पे जा रहे हैं, contact with the opening of ovule, जहाँ पे ओपनिंग है ना वहाँ पे जाके सेटल हो रहे हैं। The pollen tube carrying the male gamete grows towards the archegonia in the ovule. अब क्या करेगी वो पोलन ट्यूब, देखो जैसे कि मैं थोड़ा सा इसमें बताना चाहूँ लाइक this ना, तो ये है, इससे क्या बन, ये क्या है, पोलन ग्रेन है, और इस पोलन ग्रेन से अब क्या बन रही है, एक पोलन ट्यूब बन रही है। कहाँ तक जाएगी, जहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ओव्यूल होगा, इस पोलन ट्यूब ये इस ओव्यूल के अंदर एंटर करेगी, ठीक है ना। तो इस opening of ovule borne on megasporophyll, the pollen tube carrying the male gamete grows towards the archegonia in ovule, उसकी तरफ ग्रो कर रही है आर्किगोनियम एंड ओव्यूल की तरफ, and discharge their content near the mouth of the archegonium. ये जो इसका छेद बनाया है मैंने, मतलब कि ये जो है पोर लाइक स्ट्रक्चर है, दिस पोर लाइक स्ट्रक्चर इसके थ्रू ये आर्किगोनियम में एंटर करता है। The discharge their content near the mouth of the archegonia. Following fertilization, zygote develop into an embryo, the ovule and ovule into seed. These seeds are not covered. ठीक है ना, तो जो जाइगोट है वो एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाएगा, ओव्यूल जो है वो सीड में, बट इसकी स्पेशलिटी क्या है कि सीड यहाँ पे कवर नहीं होता है, ठीक है, ओके। अब इसके आगे आ जाता है हमारा angiosperm. So I think you must be clear क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है, ये याद रखना। लैक्स पे क्वेश्चन बन सकता है, कॉम्पैक्ट स्ट्रोबिलाई, कोन, राइट। फिर उसके बाद ये पूरा थोड़ा सा समझ लेना, this whole paragraph, this one समझ लेना, ठीक है ना। एक याद रखना ये वाला सी गिनको, ये क्या है, it is a living fossils, okay, याद रखना। ये भी किसमें मिलता है, gymnosperm में मिलता है, है ना।
सेकेंड वाला ध्यान रखना, ये पाइकस, पाइनस का डायग्राम है, ये साइकस का डायग्राम है, ये पाइनस है, this is Cycas. Cold area जहाँ पे वाटर लॉस, जहाँ पे पानी की स्कैरसिटी होती है वहाँ भी ये मिलते हैं, ठीक है। सो आई थिंक ये पूरा क्लियर हुआ होगा gymnosperm. नेक्स्ट क्लास में we will take the angiosperm. Till then पढ़ के रखिए पूरा डाउट जो भी आता है प्लीज़ आप मुझे पोस्ट करते रहिए, ठीक है। Till then take care, bye bye, keep doing study.